ऐसे जो मुख्यमंत्री ने जो सपने दिखाए थे पहले वो उनका सहयोग नहीं करे पूरे नहीं किसान के बिना क्या है सर?
चाहेंगे वैसे?
रोजगार क्या है? रोजगार तो कहीं पे मिला ही रोजगार का सबसे बड़ा सवाल है।
बेरोज नमस्कार, मैं प्रवीण कुमार और आप देख रहे हैं bag news. अभी कैथल जिले के सजूमा गांव में मौजूद हैं और यहां पर हमारे साथ कुछ नौजवान बैठे हुए हैं। उनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे कि आज तमाम जो पूरे देश का माहौल उथल-पुथल है पूरे देश में, KisanAndolan की बात करें या रोजगार के सवाल की बात करें, नौजवानों में तमाम तरह के भ्रम हैं, तमाम तरह की बातें हैं कि किसान सवाल पे किस ढंग से नौजवान सोच रहे हैं, रोजगार के सवाल पर आज किस प्रकार से नौजवान सोच रहे हैं। जिस प्रकार से पूरे देश में एक बेरोजगारी का आलम छाया हुआ है और हर नौजवान मतलब बेरोजगारी की चपेट में है। लगभग एक देश की बहुत बड़ी आबादी नौजवानों की आज बेरोजगारी की चपेट में है। तो इस इन्हीं मुद्दों पर, इन्हीं के इर्द गिर्द हम इन नौजवानों से बातचीत करने की कोशिश करेंगे, इनसे पूछेंगे कि इनको ये किस चीज़ को इनका जिम्मेदार ठहराते हैं, चाहे बेरोजगारी का मामला हो या KisanAndolan अभी जो चल रहा है उस पर इनकी क्या राय है। तो इन्हीं मुद्दों पर, इन्हीं के इर्द गिर्द हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे, हमारे साथ बने रहिए। तो क्या नाम है दोस्त पहला ही आपका?
प्रिंस है मेरा।
प्रिंस है। तो आपको जैसे क्या लगता है कि अभी जो दिल मतलब दिल्ली में KisanAndolan चल रहा है, मतलब दिल्ली के बॉर्डर पे, सिंघू बॉर्डर हो या टिकरी बॉर्डर हो या दूसरे बॉर्डर हो, तो वहाँ पर मतलब हरियाणा और पंजाब के किसान गए हुए हैं, तो वो पिछले मतलब 35-36 दिन से वो लगातार वहाँ पे धरना दे रहे हैं।
जी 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 जी
तो आप क्या कहेंगे इन कानूनों को लेकर के, आप किसको जिम्मेदार ठहरा रहे हैं या क्या मतलब आपकी राय क्या है, बताइए।
जी एक वो आंदोलन भी मतलब अपने हिस्से से मतलब ठीक चल रहा है। वैसे जो मुख्यमंत्री ने जो सपने दिखाए थे पहले वो उनका सहयोग नहीं करे पूरे नहीं हो रहे। तो किसान क्या करेंगे अब?
अच्छा, मतलब क्या सपने दिखाए थे, जैसे एक दो सपना बताओ।
हम्म? सपने दिखाए थे कि भी मैं बेरोजगारों को नौकरी दिलाऊंगा किसानों की हर मांग पूरी करूंगा तो वो उनका कोई वो नहीं हो रहा।
हम्म। हम्म। अच्छा, मतलब आपको क्या लगता है कि मतलब इस सरकार किन किन मुद्दों पे खरी नहीं उतरी है सरकार?
ठीक है। करी तो कोई उस पर नहीं उतरी सर।
अच्छा, किसी मुद्दा पे नहीं खरी उतरी।
नहीं नहीं नहीं।
क्यों नहीं उतरी, मतलब क्यों, क्या लगता है, क्या कारण क्या है?
कारण तो बहुत सारे हैं सर। देखो फिर भी <clears throat> कारण देखो ये किसान बेचारे Delhi Border पर कितने दिन हो गए मर भी लिए सर्दी में और कितने वो हो गए।
क्या है मतलब कोई एक कारण बताइए। हम्म। अच्छा,
हम्म, उन्हें खाने पीने की वो समस्या वहाँ पर सही ढंग से।
मतलब आप किस आप किसान परिवार से बिलोंग करते हैं?
हाँ जी सर।
कितने ज़मीन की खेती करते हो आप?
सर ठीक भी देते हैं वैसे तो हम फिर भी मतलब सहयोग तो बढ़ाना चाहिए ना सर।
अच्छा, ठीक। अच्छा,
किसान के किसान के बिना क्या है सर?
सही बात।
खाना तो वहीं से आता है सर हमारा।
हम्म।
हम किसानी खेती छोड़ दो करेंगे क्या हम?
तो आपको क्या लगता है अब सरकार के साथ जैसे कल भी वार्ता हुई है तो उसमें दो मुद्दों पे सहमति बनी है, अब आगे आपको लगता है कि कुछ समाधान निकलेगा या नहीं निकलेगा?
समाधान तो निकलेगा सर अगर नहीं निकला तो फिर किसान करेंगे अपनी जो करना है।
अच्छा, तो आप मतलब पूरा पूरा सहयोग दे रहे हो इस आंदोलन को?
हाँ। जी जी सर।
तो एक दोस्त और है भाई हमारे साथ, क्या नाम है भाई आपका?
भाई मेरा नाम विनोद कुमार है, गांव सजूमा से हूँ।
अच्छा, सजूमा से ही हो।
हाँ भाई साहब।
तो आप, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है पहले ही बताइए।
भाई मैं बीए फाइनल कंप्लीट है भाई साहब।
अच्छा, बीए कर रखी है आपने, मतलब ग्रेजुएट हो।
हाँ बीए कंप्लीट की है भाई साहब।
तो आप ये बताइए कि आपको जैसे, अ, मोदी सरकार ने 2 करोड़ नौकरियों की बात करी थी या खट्टर सरकार ने भी मतलब नौकरियों की बात करी थी, तो आप कहीं काम धंधा कर रहे हैं या कोई रोज़गार मिला है आपको, नहीं मिला है, तो आपको रोज़गार के सवाल पर आपकी क्या राय है?
हाँ भाई साहब। हाँ भाई। पता क्या है, ये कहते हैं ना कि मोदी सरकार में कोई पैसा नहीं चलता। मैंने बीए के एग्जामिनेशन के बाद पेपर दिए थे, मैंने रेलवे का दिया, डी ग्रुप का भी दिया। मैंने दोनों से के, किसी बंदे से के बात की, वो पैसे लेने से मैं इनकार कर गया और बोला मैं दो दो दोनों पेपर में एक नंबर से या दो नंबर से रह रहा था। उन्हें बोला कि अगर तुम्हारा कंप्लीट होगा तो मैं बता दूंगा।
हम्म।
पैसे की उन्हें बारह लाख में मांगे थे।
हम्म।
मैं उस बंदे का नाम नहीं बताऊंगा कौन है वो। हाँ
मतलब आप ये कहते हैं कि जो पारदर्शिता की बात करती है खट्टर सरकार वो इसमें नहीं है, आपका कहना यही है।
हाँ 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 हाँ
मतलब आप र-, जैसे मोदी सरकार ने 2 करोड़ नौकरियों की बात हुई थी, क्या वो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि वो दी है या नहीं दी है?
ठीक। मेरे नाम की तो नहीं दिए, नहीं दिए।
नहीं दी है। अच्छा, आप र-, मतलब रोजगार के सवाल पर आप क्या कहना चाहेंगे? वैसे
रोजगार क्या है, रोजगार तो कहीं पे मिला ही नहीं, नहीं मिला।
मिला नहीं। अच्छा, किस, किसको जिम्मेदार ठहराते हैं इस बात के लिए?
ये खट्टर सरकार को कहना चाहिए। अगर खट्टर सरकार ने बोला कि आपको प्लस टू या ग्रेजुएशन पे कुछ भी दिलवाएंगे तो एक भी नहीं दिलवाया उसने अभी तक।
खट्टर सरकार। अच्छा, तो आप आज मतलब इस सवाल को किस उसमें देखते हैं कि अब सबसे बड़ा सवाल आज देश का क्या है?
हाँ। बेरोजगारी, बेरोजगारी का सबसे बड़ा सवाल है।
बेरोज सबसे बड़ा सवाल बेरोजगारी है।
हाँ जी, हाँ जी।
मतलब क्यों है बेरोजगारी सबसे बड़ा सवाल?
बेरोजगारी क्या है, कोई काम धंधा नहीं है, कोई पढ़ाई के तौर पे पैसा बहुत लगा है।
काम। अच्छा, कहाँ से किया आपने ग्रेजुएशन?
हाँ। ग्रेजुएशन मैंने के इग्नू से किया, उचाना से।
के यू के। अच्छा अच्छा
हाँ, इग्नू उचाना से किया।
अच्छा, अभी आप बेरोजगार घूम रहे हो।
हाँ जी। बिल्कुल बेरोजगार हूँ, घर पे रहता हूँ और अपना जो घर का काम है वही कर रहे हैं अभी, अभी तो फ़िलहाल।
अच्छा, मतलब ग्रेजुएशन कब कंप्लीट किया आपने?
ग्रेजुएशन अभी की थी मैंने दसवें महीने में।
अच्छा, अभी हुई आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट।
हम्म, हम्म।
तो अभी आपका यही है कि आपने क्या अपना नाम क्या बताया था?
मेरा नाम विनोद कुमार है। हाँ जी।
विनोद कुमार। अच्छा, आप साथी कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं बस इन्हें पूछ ले।
तो भाई ये देख सकते हैं आप, विनोद कुमार जियों का यही कहना है कि आज देश का सबसे बड़ा जो मुद्दा है वो बेरोज़गारी है। कि आज बेरोज़गारी इस ढंग से छाई हुई है कि हर नौजवान मतलब उसमें वो बेरोज़गारी के लिए मतलब चप्पल तड़वाता हुआ घूम रहा है गलियों में, उसको कहीं काम नहीं है, कहीं रोज़गार नहीं है। वो रोज़गार की तलाश में यहाँ से वहाँ भटकता रहता है, लेकिन उसे काम, स्थायी जो काम मिलना चाहिए किसी भी नौजवान को, किसी को भी, वो नहीं मिल पाता उनको। और आज सबसे बड़ी देश की समस्या इन्होंने बेरोज़गारी को ठहराया है। तो किसान सवाल हो या बेरोज़गारी का सवाल हो, इन नौजवानों की राय हमने जानने की कोशिश की। अभी हम सजूमा गांव में हैं जो कैथल ज़िले का है। कैमरा सहयोगी अजय के साथ मैं प्रवीण कुमार, bag news.